किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं smart agriculture YouTube channel. Soybean की फसल में कई प्रकार की इल्लियाँ, रिंगकटर, स्टेम फ्लाई व रसचूसक कीटों का अटैक होता है। सोयाबीन की अधिक पैदावार लेने के लिए पौधे को शुरुआत से लेकर अंत तक इन सभी प्रकार के कीटों से सुरक्षित रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन समस्या ये आती है कि सोयाबीन के ये कीट आसानी से कंट्रोल नहीं होते हैं और एक प्रकार की दवाई से इल्लियाँ व रसचूसक कीट दोनों कंट्रोल नहीं हो पाते हैं। इसके लिए अलग अलग दवाई डालना पड़ती है। अलग अलग दवाई डालने से खर्चा भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी कीटनाशक के बारे में बताने वाला हूं जिस कीटनाशक के प्रयोग से सोयाबीन के सभी प्रकार के रस चूसक कीट व इल्लियाँ दोनों कंट्रोल हो जाएंगे। अगर आप सोयाबीन में दवाई डाल डाल के थक चुके हैं फिर भी ये कीट कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो आप एक बार इस कीटनाशक का प्रयोग करके ज़रूर देखिए। तो वह कीटनाशक कौन सा है, आपको उसका प्रयोग कितनी मात्रा में करना है, उसकी कीमत कितनी है, तो इन सभी की पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास आए घंटे के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर बात करें उस कीटनाशक की तो वह है spinotoram 11.7% sc फॉर्मूलेशन। यह एक टेक्निकल नाम है। इस टेक्निकल के रूप में आपको मार्केट में डो एग्रो साइंस की डेलीगेट और धानुका की लार्गो कीटनाशक मिल जाएगी। मतलब आप डेलीगेट या लार्गो कीटनाशक में से किसी भी एक कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। spinotoram अकेला एक ऐसा टेक्निकल है जो सोयाबीन में लगने वाली सभी प्रकार की इल्लियों, सफ़ेद मक्खी, हरा तेला, थ्रिप्स, रिंगकटर व स्टेम फ्लाई को आसानी से कंट्रोल कर लेता है। और इस टेक्निकल का रिजल्ट चौबीस घंटे में मिल जाता है। मतलब स्प्रे करने के चौबीस घंटे के बाद आपको कीट व इल्लियाँ मरी हुई नजर आना शुरू हो जाएगी और पंद्रह बीस दिनों का लंबा रिजल्ट टाइम मिलता है। मतलब अगर आप लास्ट स्प्रे में इस टेक्निकल का प्रयोग करते हैं तो सोयाबीन पकने तक पौधे में किसी भी प्रकार की कीट व इल्लियों का अटैक नहीं होगा। spinotoram बहुत ज़्यादा तेज कीटनाशक होता है, इसलिए सोयाबीन में फूल की अवस्था में इसका प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो सोयाबीन के फूल झड़ जाएंगे। अगर आप spinotoram का प्रयोग करते हैं तो फिर आपको अलग से रस चूसक कीटों को कंट्रोल करने के लिए कोई भी दवाई डालना नहीं पड़ेगी। यह टेक्निकल अंडे, लार्वा व एडल्ट तीनों स्टेज के कीटों को कंट्रोल कर लेता है। अब मेन बात आती है इसके डोज व खर्च की। तो एक एकड़ में आपको 100 एम एल spinotoram 11.7% sc डालना पड़ेगा। आप चाहे डेलीगेट डालो या लार्गो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन इसका डोज रखना पड़ेगा 100 एम एल प्रति एकड़ और 15 लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में 10 एम एल डालना है।
अब बात करें खर्च की, तो यह कीटनाशक बहुत ज़्यादा महंगा कीटनाशक है। इसके 100 एम एल की कीमत 1100 से 1200 रुपये के आसपास है, मतलब एक एकड़ में 1100-1200 का खर्च आएगा। किसान भाइयों, यह टेक्निकल बहुत ज़्यादा महंगा है, लेकिन अगर आप मान लीजिए कि कोराजन डालते हैं, फिर उसके साथ अलग से रस चूसक कीटों को कंट्रोल करने के लिए कोई अलग कीटनाशक डालेंगे तो उसका खर्च भी लगभग इसी के बराबर आ जाएगा। तो फिर अच्छा है ना, आप इसी कीटनाशक का प्रयोग करो, इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा मिलेगा। किसान भाइयों, आप चाहे तो इस बार डेलीगेट या लार्गो का प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं। हम किसी भी प्रकार से इन दवाओं का प्रचार नहीं कर रहे हैं, जो दवाएं अच्छा रिजल्ट दे रही हैं हम सिर्फ उन्हीं के बारे में बता रहे हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।